आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों, यहाँ पे प्रश्न दिया कि एक चतुर्भुज के कोण जो दिए अनुपात, उनका दिया चार अनुपात, तीन अनुपात, छः अनुपात, पाँच के अनुपात में दिखलाइए कि यह एक समलंब चतुर्भुज है, ठीक। तो यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक चतुर्भुज ले लेते हैं। यहाँ पे हमने एक चतुर्भुज बना लिया, ठीक। यहाँ पे इसके जो ए ए बी सी डी है, ठीक। तो यहाँ पे जो ये अनुपात है इसको क्या करते हैं, इसको चारों भुजा को जो है इसका चारों कोण है उसको हम एक्स के मान में लिख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या करते हैं कि जो अनुपात है इसको हम x के रूप में लिख लेते हैं। तो ये कोण का मान लिख, तो ये हो जाएगा माना कि माना कि कोण ए हमारा फोर एक्स हो जाएगा, कोण बी हमारा थ्री एक्स हो जाएगा, कोण सी हमारा सिक्स एक्स हो जाएगा और कोण डी बराबर हमारा फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक। और हमें पता है कि चतुर्भुज के चारों कोण का जो योग होता है वो 360 होता है। तो यहाँ से क्या लिखेंगे हम, कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी जोड़ कोण डी बराबर 360, ठीक। तो ये हो जाएगा four x plus three x plus six x plus five x is equal to तीन सौ साठ, ये होगा, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हमारा मान हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह एक्स इज इक्वल टू तीन सौ साठ, ठीक। तो x is equal to कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ बटा अठारह, तो ये कटेगा हमारा यहाँ से बीस बार में, ठीक। तो x का जो मान आ गया वो हमारा आ गया यहाँ से बीस, ठीक। अब ये x का जो मान आया उसको रख, इसका जो मान रख के हम कोण ज्ञात कर लेंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा कोण ए क्या था, कोण ए था हमारा फोर एक्स, तो ये हो जाएगा अस्सी डिग्री, ठीक। कोण बी क्या था थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा साठ डिग्री, ठीक। वैसी प्रकार कोण सी कितना था सिक्स एक्स, तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री, ठीक। और यहाँ पे हमारा कोण जो डी था वो कितना था फाइव एक्स, तो ये हो जाएगा हमारा सौ डिग्री, ठीक। अब यहाँ पे इसका मान रख देते हैं, ये हमारा अस्सी निकल गया, ठीक। कोण बी हमारा साठ निकल गया, ये हमारा कोण सी कितना निकल गया, कोण सी निकल गया एक सौ बीस और ये निकल गया हमारा सौ डिग्री, ठीक। अब यहाँ से देखिए हमारा क्या दिया है कि कोण ए जोड़ कोण डी करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये एक कोण अस्सी जोड़ ये एक सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक। और कोण उसी तरह से कोण बी जोड़ कोण सी करेंगे, कोण बी बी जोड़ कोण सी करेंगे तो ये भी हमारा 180 के बराबर आ रहा है। तो यहाँ से कह सकते हैं कि एकांतर अंतःकोण का योग जो होता है वो 80 होता है, 180 होता है। तो ये जो है चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज में क्या होता है कि एकांतर अंतःकोण का योग 180 होता है, ठीक। तो यहाँ से हम कह सकते हैं अतः जो कि चतुर्भुज चतुर्भुज ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये प्रश्न आपको समझ में आया हो। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।